अगर आप blogger यह WordPress यूज़ करते हैं तो उसके अंदर आटिकल जरूर लिखते होंगे यहां फिर आपकी कोई e-commerce website है जिसके अंदर आप products को add करते हैं अपने affiliate products को add करते हैं तो उसके उपर भी आप जरूर कुछ ना कुछ पोस्ट लिखते होंगे पोस्ट लिखने से पहले हम keyword की research करते हैं और उसके उपर मैं काफी सारे videos बना चुका हूँ और उसके बाद जो main point आता है वो आता है title जब तक आपका title attractive नहीं होगा अच्छा नहीं होगा तो maybe ऐसे chances हो सकते हैं कि उसके अंदर clicks भी कम आए चाहे हो Google के अंदर rank कर जाए क्योंक आपको बताऊंगा कि आप title को कैसे generate कर सकते हैं वैसे तो इस topic के उपर मैं already video बना चुका हूँ आप चाहे तो YouTube चैनल में जाके लिख सकते है title generator techno विदान्त आपको यह videos मिल देंगे पर आज मैं आपको बताऊंगा कि आप unlimited titles को कैसे generate कर सकते हैं मुझे जब भी कोई ऐसा tool मि आपके साथ share जरूर करता हूँ भले उसके उपर मैं already topic क्यों ना बना चुका हूँ इसके इंदर friends आपको अनिमेटरी topic मिलेंगे आप अपने affiliate accounts के जो products होते हैं उनको भी आप यहाँ पे add कर सकते हैं और उससे भी आप title generate कर सकते हैं यह सब कैसे होगा वो तो laptop की screen पर चलके जलता हूँ सबसे पहले आपको Google open करना है वहां पर लिखना है SEO pressure आप यह spelling दियान से देख लिए यह जो first website आ रही है इसके उपर आपने click करना है डिरेक्टिव website open हो जागी यहां आपको tools की option मिल रही है इसके उपर आपने click करना है यह next page open होगा यहां से आपने इसको नीच आपको एक generic term मिल रही है और इसके उपर click करेंगे तो आपको काफी सारी options मिल रही है मैंने Amazon का logo इसलिए डाला है कि अगर आप affiliate account की website बना रहे है आपकी कोई e-commerce की website और आपको समझ नहीं आ रहा कि उसके उपर topic ऐसे लिखे जो Google के अंदर rank करे और visitor जब आपके link पे click करे त उस website को open करेंगे और वहाँ पे friends आपको काफी सारी options मिलेगी इसके अंदर best sellers में मैं गया और यहां से जो भी आपने niche अपनी select करनी है उसके उपर आप click करेंगे for example यहां से computer and accessories के उपर मैंने click करा अब यहां से आप जिस product को भी लेना चाहते हैं उसके नाम को आप copy करेंगे यहां से आप देखेंगे friends यह MI का smart band है इसके उपर मैंने click करा और यहां से मैंने इसके नाम को copy कर लिया अब copy करने के बाद वापिस इस website में आऊँगा यहां पर मैं paste करूँगा और उसके बाद मैं इधर brand and product इसको select करूँगा और यहां से generate titles के उपर मैं click करूँगा यहां पर आप देखेंगे highlight हो रहा है मेरा जो main keyword था अब यहां से आपको भी सिर्फ five titles मिले है अगर आपको इसमें से कोई title पसंद आ रहा है तो उसको just आपने copy करना है और अपनी website में डालना है और उसी से related आपने नीचे post लिखनी है अगर आपको product से related post लिखनी नहीं आत titles इसके उपर आपने click करना है यहां पर आपको पांच और ऐसे titles मिल गए अपने blog के लिए article के लिए चैवसे आप wordpress में use करें यहां फिर blogger के अंदर अगर इधर से भी आपको कोई पसंद नहीं आ रहा तो आपको फिर से यहां पर click करना है मैं बारवर click इसले कर रहा हूं friends क क्योंकि यहां पर अभी एक message आने माल है उस message के बाद आपको क्या करना है जिससे आपकी titles unlimited आने लगजेंगे यहां पर मैंने फिर से click करा और यहां पर आप देखेंगे friends फिर से मेरे पास यहां show करने लग गए एक बार मैं फिर से यहां पर click करूँगा आप देखेंगे daily limit म यहां पर click करता है जैसी आप यहां पर आप देखेंगे एक line लिखी है so tell us who you are and enjoy unlimited titles everyday यहां पर verify के उपर click करेंगे उसके बाद यह next page open हो गया फिर से आपने site में जाना है blog title generator पर click करेंगे अब यहां से आप unlimited titles को generate कर सकते हैं अगर आपके email ID में कोई verification code यह verification link आएगा तो उस अगर आप अपने article क्लेड अगर आपको e-commerce यूज नहीं कर रहें normal आपकी website है article के लिए title generate करना चाहते है तो इसे generate terms में ही रहने दे और यहां पर आपको अपना title लिखना है for example keyword research के उपर मैं topic लिखना चाहता हूँ और मुझे यह नहीं पता कि मैं title कौन सा दूँ उसे long tail keyword क मैंने click कर दिया यहां पर आप देखेंगे मेरे पास 5 टाइटल आगए generate more titles पर click करके मैं इसको और भी generate कर सकता हूँ जैसे अभी यहां पर यह शो कर रहे है पर मैं एक चीज बताओ friends मेरे email के अंदर एक mail आया है SEO Presser की तरफ से यहां पर इस तरह कोई verification link या verification आपको कोई भी code में देखना जो मुझे वहां पर डालना पड़ेगा जस्ट इन्होंने एक मुझे thank you का mail कर रहा है और कुछ मुझे details बताईए आप चाहे तो यह read करना चाते है तो read कर सकते है उसके बाद friends आपके पास यह title आ चुके है अब इसमें आप जितनी बार भी click करेंगे आपके प देखा आपने सिर्फ email id डालना है और unlimited titles आप generate कर सकते हैं चाहे आप blogger wordpress यूज कर रहे है यहां फिर कोई affiliate account की आपने website बनाई है मतलब e-commerce की website बनाई है वो सारा तरीका मैंने आपको बता दिया I hope आपको वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा इसे like को share जरूर करें मैं आ है